चलो अब देखो, हम आते हैं जब इंडियन टैक्स स्ट्रक्चर पे, तो इंडिया का जो टैक्स सिस्टम है इसको हम सौ माने। पढ़ने का तरीका ये अपनाओ, गागर में सागर भरना है, ना कि सागर से गागर भरना है। तो जब इसे हम सौ मान लेते हैं तो इसमें दो चीज़ें आती हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स प्रेजेंट टाइम में इंडिया का तेज़ी से बढ़ रहा है। अब डायरेक्ट टैक्स जो कलेक्शन है हमारा सिक्सटी परसेंट हो गया है और इनडायरेक्ट फोर्टी परसेंट हो गया है। अब यहाँ पर देखिए, हर हर वर्ड में एक टेक्निकल बात समझनी है, भागने नहीं बहुत तेजी से। जिन देशों का डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन सेवेंटी प्लस होता है वो सारे देश विकसित देश कहलाते हैं। जब आप हमसे ये पूछते हो कि हम विकसित देश कब बनेंगे, तो उसके दो तीन क्राइटेरिया हैं। टेन थाउजेंड डॉलर से above per capita income, direct tax seventy percent से प्लस, जीडीपी जीएनपी में सर्विस टैक्स का ratio seventy plus, agriculture sector ten के नीचे, जो कंट्रीब्यूशन एग्रीकल्चर का हो वो टेन के नीचे आ जाए तो हम विकसित देश बन जाएंगे। अब यहाँ पर है डायरेक्ट टैक्स सिक्सटी परसेंट और इनडायरेक्ट कितना है फोर्टी परसेंट। जितने गरीब देश हैं वहाँ पर आईडीटी ज़्यादा होता है, अप्रत्यक्ष कर। इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स क्या है? मेडिसिन पर लगा हुआ टैक्स, कोई सामान आपने खरीदा उस सब पर इनडायरेक्ट टैक्स लगता है। डायरेक्ट टैक्स जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की इनकम है। डायरेक्ट टैक्स किसकी है? सेंट्रल गवर्नमेंट। सबसे ज़्यादा इससे फायदा इसको मिलता है और इससे सबसे अधिक फायदा उठाती थी स्टेट गवर्नमेंट, लेकिन वैट आ जाने से अब ये फायदा नहीं मिल रहा है इसको, स्टेट गवर्नमेंट। आपने देखा कि कोरोना के टाइम पे शराब की दुकानें खुली हुई हैं, क्यों? सैलरी ना दे पाते, ये आएगा ही नहीं आईडीटी, क्योंकि जो स्टेट गवर्नमेंट है आईडीटी से चलती है और सेंट्रल गवर्नमेंट किससे चलती है? डायरेक्ट टैक्स से चलती है। क्योंकि जो स्टेट का भी कर्मचारी है उसका भी डायरेक्ट टैक्स कटता है और कहाँ जाता है? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को। तो इस स्ट्रक्चर को जब तक हम नहीं समझेंगे, टैक्स में दौड़ते रहेंगे, तब तक हमें टैक्स समझ में नहीं आएगा। किताबों में जो लिखा है वो बहुत कुछ डिफिकल्ट भी है अगर आपका नॉन बैकग्राउंड है। टीचर का काम है उससे उठाए और बड़े इजी गो में आपके माइंड में डिलीवर कर दे और आपको उसका बेस सारा क्लियर कर दे, अपने आप समझ आने लगेगा, चाहे न्यूज़ पढ़ो या पेपर, कहीं भी सब क्लियर ना हो गया तो कहना। तो डायरेक्ट टैक्स हमारा कितना है? सिक्सटी, इनडायरेक्ट टैक्स कितना है? फोर्टी। क्लियर हो गया? कोई डाउट? No doubt. अब आता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के मेन डायरेक्ट टैक्स कौन कौन से हैं। अब यहाँ पे लिखो central government, government main direct taxes.
Main direct taxes of central government, main direct taxes of central government, central government के मेन डायरेक्ट टैक्स कौन कौन से हैं, ठीक है। सारे की जरूरत नहीं है, जो पेपर में आता है उतना पढ़ो, नहीं तो ऐसा ये दिमाग की भी कोई लिमिट है ना, इसमें हम फालतू चीज़ क्यों भर दें, जो UPSC चाहती है उतने लाएंगे इसके अंदर, फालतू ले आएंगे तो ओवरलैप करेगा, वो बह जाएगा जो काम की चीज़ है, और जो नहीं है वो अंदर रह जाएगा, तो हम फालतू ना पढ़ें कुछ भी। तो मेन डायरेक्ट टैक्स जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का पहला टैक्स जो होता है वो इनकम टैक्स होता है। अब यहाँ पे बताओ income tax, total tax collection का इनकम टैक्स कितने परसेंट आता है? पेयर की बात नहीं, पेयर तो तीन परसेंट है। इनकम टैक्स सौ अगर रुपए टैक्स से कलेक्ट होते हैं तो इनकम टैक्स से कितने पैसे आते हैं? सौ रुपये कलेक्ट होता है तो इनकम टैक्स से कितना आता है? बोलो, इनकम टैक्स से कितना आता है? अगर सौ रुपये टैक्स कलेक्ट होता है तो इनकम टैक्स से कितना आता है? इनकम टैक्स से जो कलेक्ट होगा वो एलेवन रुपीज के मान, इसका रोल एलेवन परसेंट है। सौ रुपया टैक्स से आया तो उसमें इनकम टैक्स का रेशियो कितना है? एलेवन। ठीक है, इनकम टैक्स का रोल कितना है? Eleven percent. अब दूसरा जो हमारा सबसे बड़ा टैक्स कहलाता है वो भी डायरेक्ट है, उसको बोलते हैं कारपोरेट, कारपोरेट टैक्स, जिसको बोलते हैं हिंदी में निगम कर। ये भी डायरेक्ट टैक्स होता है। कारपोरेट किस पर लगता है? कंपनीज पर। इनकम टैक्स किस पर लगता है? पर्सन पर। तो दोनों में अंतर क्या है? एक कंपनी पे करती है, एक पर्सन पे करता है। तो कारपोरेट टैक्स जो है किस पे लगता है? कंपनी पे लगती है। अब ये बताओ इनकम टैक्स कितने अमाउंट पर लगता है? कितने इनकम आपकी हो जाए एनुअल तो आपको इनकम टैक्स पे करना पड़ेगा। कितना अमाउंट हो जाए एनुअल तो इनकम टैक्स पे करने होंगे? फाइव लाख सही आंसर है। फाइव लाख एबव की इनकम पे, चाहे वो मेल या हो फीमेल, पाँच लाख तो उसको इनकम टैक्स देना ही होगा। पाँच लाख लिख लो, फाइव लाख हो गया ये, ठीक है। पहले था दो, दो लाख, फिर ढाई लाख, फिर अब पाँच लाख कर दिया सरकार ने। तो पाँच लाख तक अगर आप इनकम करते हो तो आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद फिर देखो कारपोरेट आ गया। अब टोटल टैक्स कलेक्शन का कारपोरेट कितना आता है? नाइनटीन परसेंट। तो सबसे अधिक कमाई गवर्नमेंट को किससे होती है? कंपनी से। पहले ट्वेंटी फोर परसेंट था, अब ये नाइनटीन हुआ है, थोड़ा कम हुआ है, ठीक है। तो कंपनी से सबसे अधिक इनकम होती है। अब इनकम टैक्स तो पाँच लाख पे लगता है, लेकिन कंपनीज की कितनी इनकम हो तो उस पर कारपोरेट लगेगा, ये समझना है आपको। कंपनीज की कितनी इनकम हो तो उस पर कारपोरेट लगेगा, ये समझने वाली बात है। कितनी इनकम हो तो कारपोरेट लगेगा। पाँच करोड़ से एबव लिख लो, पाँच करोड़ से एबव एबव पे लगता है कॉरपोरेट एनुअल, पाँच करोड़ से एबव एनुअल है कंपनी की इनकम तो कॉरपोरेट लगेगा। तो अब क्या छोटी कंपनी जो इससे कम कमाती है उस पर कुछ लगेगा ही नहीं? ऐसा नहीं है, लगेगा। उस पर लगता है MAT, M A T MAT. MAT बीस लाख से लेकर फोर पॉइंट नाइन्टी नाइन लाख तक लगता है, बीस लाख तक छूट है कंपनी। एक कंपनी एक साल में अगर बीस लाख कमाती है तो उस पर कोई टैक्स इम्पोज नहीं है, जीएसटी भी छूट है। लेकिन इसके ऊपर अब क्या लगने लगा? जीएसटी। ठीक है, हाँ, बस इतनी तक छूट होती है बीस लाख तक, इसके बाद लगेगा। तो यहाँ पे लगता है मैट, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स, और इसको रिप्लेस करके अब क्या आएगा? जीएसटी। मैट और बैट को कौन रिप्लेस कर रहा है? जीएसटी। ठीक है, तो अभी क्लास जब चलेगी तो उस पर भी बात करेंगे हम, टैक्स पूरा कवर करेंगे हम, जितना भी टैक्स पर बात हो सकती है। और ये महीना सी सेट और टैक्स का है, जनवरी पॉलिटी और POL.SCIENCE का है। ठीक है, इसके बाद टाइम बढ़ेगा तो फिर ज्योग्राफी और हिस्ट्री आएगी, और जून से पहले पहले सारा फिनिश होगा, टेस्ट और रिवीजन साथ चलेगा, बीस टेस्ट होंगे। ठीक है, तो बस जिसको लाना है बुला लो, क्योंकि दिसंबर तक डेमो है, जनवरी से कोर्स कंटेंट है, सीरियस टाइम लिमिट में पूरा करना है। हो गया, तो फोर नाइन्टी नाइन पर ये लगेगा, मैट लगेगा। मैट कितने परसेंट देना होगा? Eighteen point five, eighteen point five, और ये रिप्लेस होगा तो एटीन पॉइंट फाइव की जीएसटी यहीं पे लग जाएगी। क्लियर हो गई बात? अब देखो आगे, अब आता है नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हमारा कौन सा और है इनडायरेक्ट और direct tax in central government, direct tax in central government next. तीसरे नंबर पे हमारा होता है वेल्थ टैक्स, वेल्थ टैक्स। ठीक है, ये प्रॉपर्टीज पर लगता है, सेल एंड परचेज पर, सेंट्रल गवर्नमेंट इसे लगाती है, प्रॉपर्टीज पे लगेगा, सेल एंड परचेज पर सेंट्रल गवर्नमेंट इसे लगाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है इसको, और ये अप्रॉक्स थर्टी परसेंट होता है वेल्थ टैक्स, लेकिन कलेक्शन स्टेट करती है स्टैंप ड्यूटी के रूप में। ठीक है, ये भी डायरेक्ट है, जिसने प्रॉपर्टी खरीदी और बेची उसी को देना है, किसी और पर यह टैक्स नहीं होता, इसीलिए डायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब है जिस पर लगे वही दे, और इनडायरेक्ट का मतलब है वो किसी और पर शिफ्ट कर सकता हो। तो जब कोई टैक्स किसी और पे शिफ्ट कर सकता हो तब नहीं होता वो डायरेक्ट, जिस पर लगे वही दे तो डायरेक्ट। क्लियर हो गया?
चौथा हमारा आता है गिफ्ट टैक्स। गिफ्ट टैक्स ये भी डायरेक्ट है और सेंट्रल गवर्नमेंट। उपहार कर जिसे हिंदी में बोलते हैं, उपहार कर हिंदी में बोलते हैं इसे हम उपहार कर। क्लियर? उपहार कर भी इस पे लगता है। अब बताओ ये कैसे लगता है उपहार कर? देखो 1994, लिख लेना ये बात, 1994 के बजट से पहले गिफ्ट देने वाला गिफ्ट टैक्स देता था, जो गिफ्ट दे रहा है। लेकिन इसके बाद आफ्टर 1994 गिफ्ट लेने वाले पे लगता है, जिसको मिल रहा है। लेकिन जब वो शो करे हमें मिला है तभी देना है। हमारे देश में ये रूल है कि खुद बताओ कि टैक्स, टैक्स पेयर हो या नहीं हो, कोई क्यों बताएगा? पाँच सौ हज़ार सी ए के दिखाएगा, इनकम छिपा लेगा। या कोई रूल ऐसा बनना चाहिए कि सबकी इनकम की जांच हो सके। यहाँ तो अपने आप आप इनकम रिटर्न पे करते हो कि नहीं, विदेश में नहीं है, आपकी इनकम की वहाँ जानकारी है, वो टैक्स काट के आपको पैसा देंगे। हमारे ये सिस्टम बन ही नहीं पाया कि लोगों की इनकम जाने हम कैसे। एक व्यक्ति तीन जगह काम करता है, एक जगह का शो किया, दो का दिखाया ही नहीं। यहाँ पे किराए पे कितने मकान चलते हैं, इनकम है ना, कोई पूछता है? और वो आन पेपर कुछ दिखाएंगे नहीं। तो हमारी जो गवर्नमेंट है बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकती है, बट सरकार वहाँ ध्यान लगाती नहीं जहाँ से कुछ हो सकता है। गरीबों का खून चूसने से थोड़ा हम आगे बढ़ सकते हैं। किसान जो बेचारा दे नहीं सकता, तो उन लोगों को बख्शो जो दे नहीं सकते, जो दे सकते हैं उनको पकड़ो, उन पर आपको ध्यान ही नहीं जाना है। पूरे देश में बहुत से लोग किराए पे सब कुछ चलाते हैं और उसे शो नहीं करते, वो आन पेपर कहीं कुछ नहीं दिखाते। उसका कोई उपाय आज तक बना, कोई फार्मूला बना? नहीं बना। बहुत से लोग अपने आप टैक्स रिटर्न भरते ही नहीं हैं, दस दस लाख महीना कमाते हैं फिर भी नहीं दिखाते। तो इन सबको जब पकड़ोगे, इन टैक्स चोरों को, तब देश तरक्की करेगा, आर्थिक समृद्धि तब आएगी। आप इन्हें पूरी आज़ादी दिए रहोगे तो जितने दिन ये आज़ाद रहेंगे उतने दिन पीछे रहोगे। और ये कोई पूरे अस्सी परसेंट नहीं है, ये दस बीस परसेंट लोग ये सब कर रहे हैं, तो उनको रोकिए। यहाँ किसी तरह का नुकसान नहीं होने वाला सरकार का, फायदा ही फायदा है हर तरीके से। हो गया। तो ये 1994 के बाद से किसको देना है? जो ले, और पचास हज़ार से एबव के गिफ्ट पर ये टैक्स है। लिखो, फिफ्टी थाउजेंड से एबव का कोई भी गिफ्ट आप लेते हो उस सब पर ये टैक्स लगेगा। फिफ्टी थाउजेंड से एबव, एबव पे This tax is imposed fifty thousand से अबव पर ये टैक्स इम्पोज होगा, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड से इस पर क्या होगा, ये टैक्स इम्पोज होगा। हो गया, चलो आगे। अब आता है indirect tax of central government. ये तो मेन डायरेक्ट टैक्स थे, अब इनडायरेक्ट टैक्स बताओ सेंट्रल गवर्नमेंट के कौन कौन से होते हैं। Indirect tax of central government, चलो बताओ indirect tax of central government कौन कौन से हैं, बोलिए। Indirect tax of central government कौन कौन से
कोई भी खाने पीने की चीज़ खरीद कोई भी मतलब खाने पीने की चीज़ खरीद।
हैं? नहीं, इनडायरेक्ट टैक्स पहला है सेंट्रल गवर्नमेंट का, फर्स्ट फर्स्ट जानते हो सर्विस टैक्स, ये कई बार सवाल भी पूछा है। सर्विस टैक्स जो भी सेवाएँ लोगे उस पर लगेगा। और ये इंट्रोड्यूस कब हुआ? ये भी आया 2004 के बजट से। लिखो, सर्विस टैक्स की शुरुआत हुई 2004 के बजट से। कोई भी सर्विस आप लेते हो सब जगह देना होता है। सर्विस टैक्स रेल की सेवा, प्लेन की सेवा, सब पर लगता है। तो इनडायरेक्ट टैक्स है या डायरेक्ट, ये पूछा जाता है, ठीक है। ये डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट, ये जरूर पूछा जाता है। तो सर्विस टैक्स 2004 के बजट से इम्पोज हुआ है, ये 2004 के बजट से। क्लियर हो गया? और कुछ जानना है? क्लियर हुआ। अब इसके बाद आता है सर्विस टैक्स के बाद क्या आता है बताओ। सर्विस टैक्स के बाद दूसरा टैक्स है हमारा एक्साइज ड्यूटी, या पहले लिख लो कस्टम ड्यूटी, दूसरा लिखो कस्टम, कस्टम ड्यूटी जिसको बोलते हैं सीमा शुल्क, ये भी इनडायरेक्ट है। कोई भी विदेश से जितने भी सामान आते हैं सब पे कस्टम ड्यूटी लगती है। लिखो जरा, विदेशों से आने वाले हर सामान पे कस्टम इम्पोज होता है। विदेश से आने वाले हर सामान पे कस्टम ड्यूटी लगेगी, एवरी आल, कुछ भी आएगा वो सब पे कस्टम लगेगा। कोई भी विदेश से सामान आएगा सब पे क्या लगेगा? कस्टम ड्यूटी लगेगी, एवरी आल, सब पे कस्टम इम्पोज होगा। अब कस्टम लगाने के फ़ायदे क्या हैं सरकार के और क्या नुकसान है? कस्टम लगाने का फ़ायदा ये है कि जो विदेश से सामान आया उस पर कस्टम लगाया तो विदेशी सामान महंगा हो गया, जिससे भारत के बाज़ारों में जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको प्रोटेक्शन मिल गया इससे।
प्रोटेक्शन ये मिला कि विदेशी सामान महँगा है, अच्छा है तो महँगा है, तो लोग भारत की वस्तु खरीदेंगे ही खरीदेंगे, नहीं तो भारतीय वस्तुएँ तो बाजार में बिकेंगे ही नहीं। कस्टम ड्यूटी लगा के हम सामान को महँगा करते हैं, तो एक तरफ तो सरकार को रेवेन्यू मिली, दूसरे बाजार का प्रोटेक्शन मिला। विदेशी सामान बाजार में पूरी तरह नहीं छा पाएँगे इस प्रक्रिया से। क्लियर हुआ इतना? नहीं छा पाएँगे। फिर आता है तीसरा, तीसरा हमारा आता है excise duty. Excise, excise duty को बोलते हैं उत्पाद शुल्क। ये लगता है सी एस टी के रूप में, C S T central excise duty, C E S T, C E S T के रूप में लगता है, C E S T central excise duty, C E S T central excise duty, C E S T central excise duty. अभी बताओ सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी क्या है, सी एस टी क्या है, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है क्या? देखो पूरा पहले देश के पूरी सारी लैंड सेंटर की है, इसके बाद स्टेट की है, फिर लोकल गवर्नमेंट की है, तो ये सारे किराए वसूलते हैं और लास्ट में हमारी है। हम कहते हैं सारी ज़मीन हमारी, नो एक भी तुम्हारी नहीं, सब भारत सरकार की, फिर राज्य सरकार की, फिर लोकल गवर्नमेंट की, जो ग्राम पंचायत है उसकी, इसके बाद तुम्हारा नंबर आता है, ठीक है, तब वो तुम्हारी। अब आगे देखो, सीएसटी में जाने से पहले हमें जानना होगा बैट, बैट जानना होगा, क्योंकि बैट ही है जो एक्साइज ड्यूटी भी लगता है, एक्साइज ड्यूटी है बैट में, और है बैट में सेल टैक्स। बैट के दो रूप हैं, excise duty and sale tax. VAT दो चीज़ों पे लगता था, एक्साइज ड्यूटी पे भी बैट लगता था और सेल टैक्स पे, ठीक है। अब बैट के इतिहास को जानना होगा इसको समझने के लिए, बैट की हिस्ट्री क्या है और बैट कैसे यहाँ तक आया, सबसे पहले किस देश में शुरू हुआ, तो बताओ चलो, सबसे पहले बैट किस कंट्री में आया था, तो इस कंट्री नेम, बैट किस कंट्री में आया सबसे पहले? सबसे पहले बैट आया जर्मनी में, लेकिन वहाँ फेल हुआ। फिर फ्रांस में आया 1954 में। लिखो, सबसे पहले बैट की शुरुआत हुई थी जर्मनी में, जर्मनी, जर्मनी में आया था 1918 में। फिर आया फ्रांस में, फ्रांस में आया 1954 में, फ्रांस में आया 1954 में बैट। अब इंडिया में बैट कब आया? सवाल पूछोगे जनरली कोई बता नहीं पाता ये बात। इंडिया में बैट कब आया नहीं पता।
India में वैट आया 1976 में, 1976, हाँ, एल के झा कमेटी की सिफारिश पर। इंडिया में एल के झा कमेटी की सिफारिश पर वैट 1976 में आया था। एल के झा कमेटी की सिफारिश पर इंडिया में वैट 1976 में आया था, एल के झा कमेटी की सिफारिश पर 1976 में आया वैट एल के झा कमेटी की सिफारिश पे। बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे कि नहीं 2003 में वैट आया। मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ, यहाँ भी पूछता रहा हूँ, अगर वैट 1976 में या 2004 में आया तो 1986 में मॉड वैट कहाँ से आ गया? M O D V A T, modify value added tax, ये कहाँ से आ गया? जब वैट था ही नहीं तो मॉडिफाई किसको कर दिया हमने? या तो वो गलत या ये गलत। तो मॉड वैट 1986 में कैसे आया? इसका मतलब वैट था, जैसे एफडीआई को सेंट्रल गवर्नमेंट ने मंजूरी दे दी लेकिन राज्य लागू नहीं कर रहे थे, ऐसे वैट को 1976 में ही एक्सेप्ट कर लिया था सेंट्रल कैबिनेट ने, लेकिन स्टेट अपने फायदे में लागू नहीं कर रहे थे, व्यापारी वर्ग को नाराज नहीं करना चाहते थे, तो इसलिए था पहले ही। अब इसको मॉडिफाई क्या किया गया वो भी देखो, क्या मॉडिफाई इसमें हुआ। इसमें मॉडिफाई ये हुआ, मॉडिफाई क्या हुआ, वैट के रेट पहले थे कुछ गुड्स पे आठ और कुछ पे था सोलह और कुछ पे था बत्तीस, इसी रेट को मॉडिफाई किया गया था। इस रेट को घटा के चार किया गया जो कंपलसरी गुड्स होती है, इसको किया गया बारह और इसको किया गया चौबीस। ठीक है, रेट घटाए गए जिससे व्यापारी असंतुष्ट ना हो और इसे लागू किया जाए, तो ये मॉडिफाई हुआ था 1986 में। फिर वैट लागू करने वाला ये भी क्वेश्चन आया है कि सबसे पहला राज्य 2003 में वैट लागू करने वाला राज्य हरियाणा है। Haryana is the first state of India implemented VAT. Haryana Bharat का पहला ऐसा राज्य है जिसने वैट लागू किया। हरियाणा भारत का पहला राज्य है जिसने वैट लागू किया। हरियाणा भारत का क्या है? पहला राज्य है जिसने वैट लागू किया। तो हरियाणा वैट लागू करने वाला भारत का पहला राज्य 2003 में हरियाणा। क्लियर हुआ? अब इसके बाद आता है कि हरियाणा के बाद किसने लागू किया? तमिलनाडु। लिखो तमिलनाडु। हरियाणा के बाद तमिलनाडु ने वैट लागू किया।
बाद वैट लागू करने वाला राज्य है तमिलनाडु। हरियाणा के बाद हमने वैट लागू किया, वो है राज्य कौन सा?
तमिलनाडु।
तमिलनाडु। तमिलनाडु वो राज्य है। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद 2005 आया, 2005 तो 22 स्टेट ने वैट लागू कर दिया। 22 स्टेट इन इम्प्लीमेंटेड वैट, 22 राज्यों ने वैट को लागू कर दिया। ठीक है। अब कुछ राज्य थे जिनमें यूपी सबसे लास्ट में वैट लागू करने वाला राज्य बना, वो 2008 में लागू किया। यूपी में सबसे बाद में। मुलायम सिंह सरकार को समझ नहीं आया, मायावती बाद में आई सत्ता में, तो उन्होंने वैट लागू किया। ठीक है, तो यूपी गवर्नमेंट ने सबसे बाद में, हाँ, 2008 में वैट को लागू किया। तो UP is the last state of India implemented VAT. UP जो है इंडिया का सबसे लास्ट स्टेट है जिसने वैट लागू किया। क्लियर हो गया वैट स्ट्रक्चर। वैट का दो रूप होता है, एक्साइज और सेल टैक्स। अब एक सवाल ये आए राइज होगा कि गोवा में पेट्रोल सबसे सस्ता और पंजाब में सबसे महँगा क्यों है? इसीलिए है क्योंकि वैट टैक्स जो है गोवा सरकार सबसे कम लगाती है पेट्रोल डीजल पे और पंजाब सरकार सबसे अधिक, क्योंकि सर, राज्य सरकारों के आय के दो ही साधन हैं, एक है शराब और दूसरा है पेट्रोल एंड डीजल। एक है शराब, दूसरा क्या है? Petrol and diesel. और अगर इसे आप हटा दो, कोरोना के टाइम पे पेट्रोल डीजल बिक नहीं रहा था तो सरकार किस पर शिफ्ट हो गई थी? शराब पे। तो इसलिए धड़ाधड़ दुकानें खुल रही थी और रोज़ शराब बिक रही थी, तो लोग शोर मचा रहे थे ये क्यों खोल रहे हैं, सैलरी कैसे दें, बेसिक खर्च कैसे चलाएँ, क्योंकि शराब जो है गरीब और अमीर दोनों पीते हैं, तो बिना टैक्स के वो टैक्स सरकार के पास चला जाता है, लगा भी नहीं तब भी। और पंद्रह रुपये की बोतल सौ रुपये में बिकती है, जिसकी कास्ट पंद्रह रुपये है वो कितने में बेची जाती है? एट्टी फाइव परसेंट सीधा मार्जिन। तो सबसे अधिक कमाई का जो जरिया है वो क्या है? अल्कोहल और पेट्रोल डीजल। इसीलिए महँगा होता है तो रेट नहीं घटता जल्दी, क्योंकि आय की घट जाएगी, सरकार की रेट कम कर देंगे पेट्रोल डीजल पे, जल्दी घटाते नहीं है। सस्ता हुआ तो घटाएँगे नहीं, महँगा हुआ तो बढ़ा देते हैं उल्टा, क्योंकि आय का यही साधन है। क्लियर हो गई इतनी बात?
तो सेंट्रल गवर्नमेंट्स के हमने जो टैक्स क्लियर किए, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, यही इनके मेन टैक्स हैं। बाकी जीएसटी पर चर्चा एक दिन पूरा क्लास जीएसटी लेगा, ठीक है। जीएसटी लागू होने के क्या फ़ायदे हैं, वैट हटाने के क्या नुकसान हैं। तो जीएसटी के दायरे में वैट को इसीलिए नहीं लाया जा रहा है कि अगर जीएसटी ने आल टैक्स को वो कर दिया, रिप्लेस कर दिया आल इनडायरेक्ट टैक्स को, लेकिन अगर जीएसटी आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीएसटी में अगर वैट आ गया तो राज्य सरकार की इनकम जीरो हो जाएगी, तो फिर राज्य पूरी तरह किस पर डिपेंड कर जाएंगे, केंद्र पर। अब अपोजिशन की सरकार राज्य में बन गई और केंद्र में कोई और पार्टी है, तो पता चला वहाँ खर्चे नहीं चल पा रहा है, डिफॉल्टर हो जा रहा है डिपार्टमेंट, पे ही नहीं कर पाएगा। इसलिए जानबूझकर अभी ये दो छूट दे रखा है केंद्र सरकार ने। पिताजी से पैसा लेना है, रिवोल्ट करो, पैसे नहीं देंगे वो, करोगे क्या? तो केंद्र क्या है, पिताजी है। केंद्र इतना ताकतवर है कि राज्य सरकार कुछ कर नहीं सकती, फंड ही नहीं देगा उसको, पैसा तो केंद्र के पास है। डायरेक्ट टैक्स का भी रेशियो केंद्र ही देता है, इनडायरेक्ट का भी अब तो देगा, जीएसटी कलेक्शन केंद्र के पास आएगा। समझ आया? तो खाली पेट्रोल डीजल की छूट बची बस, पेट्रोल डीजल बेचो, शराब बेचो, यही तुम्हारी आय के साधन है। तो आने वाले टाइम में कुछ दिन बाद जो राज्यों में सीएम होते हैं वो पूरी तरह किस पर डिपेंड करेंगे, जैसे डीएम पर डिपेंड करता है एसडीएम, एसडीएम बिना डीएम के कुछ नहीं कर सकता, ऐसे पीएम के बिना राज्य सरकारें कुछ नहीं कर पाएंगी। हाँ, पीएम का एक फ़ोन ही भारी पड़ेगा उनके ऊपर, ये भी आय का साधन छीन लिया तो ये रिवोल्ट जो होते हैं सब अपने आप खत्म हो जाएंगे। ठीक है, अब आगे आप देखो, ये तो हो गया हमारे इनके टैक्स। अब आते हैं कुछ टैक्स ऐसे भी हैं जिनको हमने ख़त्म कर दिया है, अपना वो राज्य सरकार के ना सेंटर के हैं, बट क्वेश्चन उस पर भी बनता है। जैसे हमारा है एफ बी टी, इसको बोलते हैं fringe benefit tax, fringe benefit tax, fringe benefit tax. ये कब आया था फ्रिंज बेनिफिट टैक्स? 2005 में। फ्रिंज बेनिफिट टैक्स कब आया? 2005 में। एबॉलिश कब हुआ? 2009 में। 2005 में आया लेकिन एबॉलिश हुआ 2009 में। ठीक है, एबॉलिश कब हुआ?
नाइन दो हज़ार।
2009 में। 2009 में एबॉलिश हो गया। अब फ्रिंज बेनिफिट टैक्स कैसा टैक्स था? जो हमारी एक्स्ट्रा इनकम होती है, जैसे हम सैलरी कमाते हैं उसके साथ फंड बोनस और भी तो मिलता है हमें, तो सब पर क्या लगता था? Fringe benefit tax, fringe benefit tax. तो 2009 में इसको क्या कर दिया हमने? ख़त्म कर दिया, एबॉलिश कर दिया। फिर है एक टैक्स और, इसके बाद, इसके बाद एक टैक्स था सी सी टी, इसके बाद एक टैक्स है C C T, C T T है, सी सी टी नहीं, C T T, C T T, commodity transaction tax लिखो। दूसरा टैक्स है commodity transaction tax, commodity transaction tax, C T T, commodity transaction tax. अब कमोडिटी ट्रांजैक्शन टैक्स क्या है? ये 2008 में आया और 2009 में हमने इसको एबॉलिश कर दिया। जो आप क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है नहीं, उस पर 2% चार्ज लगता था कोई गुड्स खरीदो, और हमारी ज्वेलरीज भी है उस पर भी गोल्ड और ज्वेलरी 2%। तो अब सी टी टी ख़त्म हो गया क्योंकि बैंकों को लगा कि इससे बिजनेस डाउन होगा, तो अब सी टी टी नहीं है, कम्युनिटी ट्रांजैक्शन टैक्स नहीं है।
नहीं।
क्लियर हो रहा है भाई Balwant ji? You are you satisfied? Okay. फिर आता है हमारा S S S T T. S T T की शुरुआत हुई है 2004 से। इसको हम बोलते हैं security transaction tax. S T T is the securities transaction tax. S T T is the securities transaction tax, S T T. S T T is the securities transaction tax. S T T एक सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है। इसकी शुरुआत कब हुई? 2004 से। शेयर मार्केट में अगर आप पैसा लगाओगे तो वहाँ पे टैक्स चार्ज होगा और वो है 2.5%। शेयर बेचो या खरीदो दोनों पर कितना देना होगा? 2.5%। वो किस रूप में लगता है? S T T, security transaction tax. देख लिया?
तो इसका मतलब ये अभी भी रनिंग में है।
हाँ, रनिंग में है। ब्रोकर के थ्रू आप शेयर खरीदोगे और ब्रोकर को 2.5% जाएगा जो भी आपकी शेयर वैल्यू होगी, और डीमेट अकाउंट आपको खोलना पड़ेगा। तो इको का तो ज्ञान बहुत है हमारे पास, हम तो यूजीसी इको पढ़ाते थे, तो जीएस वालों से तो बहुत ऊपर की बात जानते हैं। इको में इंटरेस्ट होने की वजह से कॉलेज ऑफ इकोनॉमिक्स बना, ठीक है। तो इको तो मैं बहुत कुछ जानता हूँ और ऐसा जानता हूँ कि तोड़ फोड़ रट्टा वाला नहीं ज्ञान है हमारे पास। बेसिक बात बताऊंगा तुम्हें मैं, ऊपर वाली तो अपने आप आने लगती है फिर जब बेस पता हो जाता है। हमें ए बी सी डी नहीं आती तो इंग्लिश हम कैसे लिख पाएंगे, छोटा बड़ा नहीं आता, हिंदी हम बोलना कैसे सीख जाएंगे। तो हमारे देश में गड़बड़ क्या है, शुरुआत गड़बड़ कर देते हैं टीचर। शुरुआत वहीं से करना है, बेसिक से, बेसिक से एडवांस लेवल पर जाना है तो आप सिखा पाओगे जो लर्नर है। आप एडवांस लेवल पे जाओगे तो भाग खड़ा होगा क्लास छोड़ के, उसको समझ नहीं आएगा, वेस्टेज ऑफ टाइम चला जाएगा। न्यू ही ना पता हो बिल्डिंग कैसे बनेगी, जब पता ही नहीं न्यू कहाँ है, अंधेरे में तीर थोड़ा चलेगी। तो बस यही है पढ़ाने का तरीका, शुरुआत कहाँ से है उसी से टीचर की अपने ज्ञान पता चल जाता है।
ठीक है, शुरुआत ही मेन है बस, इसके बाद ऊपर तो अपने आप पता चलने लगता है। हो गया एस टी टी, ये हो गया ना, कोई डाउट्स? नो। अब आता है हमारा एक बहुत फेमस टैक्स है, कहीं पे गाड़ी लेके रोड पे जाते हो तो वो टैक्स ज़रूर आपको देना पड़ता है। वो कौन सा टैक्स है? Toll tax. लेकिन यहाँ पे अभी देखना टोल में क्या होता है। टोल टैक्स, टोल कोई टैक्स नहीं, ये तो मेंटेनेंस चार्ज है। अब देखो टोल की कहानी, किताब में नहीं लिखा मिलेगा, हम उसके ऊपर की सारी बात जानते हैं, हम भी किताब लिखेंगे अब, उस पर भी आने वाले हैं, क्योंकि किताब लिखने वाले इतने ज्ञानी नहीं होते कि वो दस साल पढ़ें तब लिखें, कहीं नकल मार के लिख देते हैं, वो मिला तो लिख दिया, नहीं तो छोड़ दिया। टोल कोई टैक्स नहीं, ये मेंटेनेंस चार्ज है। कैसे है? नेशनल हाईवे सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, राज्यों से कहती है भाई इसकी देखरेख तुम करो, हम तो सेंटर हैं, दिल्ली में ही हैं, राज्यों में तो हम आए नहीं, तो देखभाल कैसे हम करें। तो राज्य कहते हैं हमारे पास बहुत काम है, हम केवल रोड की रखवाली नहीं कर सकते। तब होता क्या है, तीसरी पार्टी जिसने रोड बनाया है, तो वहाँ एक तीसरा रूल ये निकलता है कि टोल टैक्स के रेट तो स्टेट गवर्नमेंट तय करेगी, road and transport department, rate कितना होगा पर गाड़ी, लेकिन वसूली का काम कंपनी करेगी, और उसी कंपनी को 20 से 30 साल की लीज पर दे दिया जाता है जो रोड बनाती है। तो रोड अच्छी इसीलिए आपको मिलती है क्योंकि आप टैक्स पे करते हो, रोड में टूट फूट हुई तो उसी पैसे से फिर रोड बना दी गई जो टोल गया। पहले रोड क्यों बेकार मिलती थी, एक बार बजट पास हुआ फिर टूट फूट गई, बजट आया नहीं, रोड ही बेकार है। अब टूट फूट गई उसी दिन बन जाएगी क्योंकि रोज़ बजट आ रहा है, रोज़ लोग पैसा पे कर रहे हैं, उस पर चलने का दाम दे रहे हैं। तो टोल टैक्स के रेट अगर प्राइवेट कंपनी को आप दे दोगे तो, तो अनलिमिटेड चार्ज करेंगे, सौ की जगह पाँच सौ ले लेंगे पर गाड़ी। तो सरकार को बस यहीं पे रोक लगा दी सरकार ने, स्टेट गवर्नमेंट। इसलिए टोल का रेट हर, हर रोड पर अलग-अलग होता है और हर स्टेट में अलग-अलग होता है। सभी रोड की वैल्यू एक जैसी नहीं होती है। कुछ रोड कमर्शियल रोड है तो उस पर टोल टैक्स ज़्यादा होता है, कुछ नॉन कमर्शियल है जहाँ पब्लिक ही जाती है, कॉमर्स का कोई काम नहीं होता, वहाँ पर उसका रेट कम होता है। तो टोल टैक्स कोई टैक्स नहीं, क्या है, मेंटेनेंस चार्ज है। स्टेट गवर्नमेंट लगाती है, कलेक्ट कौन करता है, कंपनी करती है जिसने उस रोड को बनाया है। ये सब बात कोई किताब तुम्हें बता दे तो कहना, बैट में जो मैंने बताया कोई बुक बता दे तुम्हें तो कहना। तो जब आप कई किताबें पढ़ते हो, हम एक बुक नहीं पढ़ते, जितनी मिलती सब पढ़ लेते हैं, फिर मुझे लगता है इसमें नया कहीं कुछ मिला नहीं तो फिर और खोजते रहते हैं। तो किताबें खरीदते भी हैं और फ्री में मिलती भी हैं, हम पढ़ते वही हैं जो हमें नहीं आता। तो एक बुक एक दिन चलती है, दूसरे दिन फिर ख़त्म, फिर तीसरी किताब के संपर्क में आने सोचने लगते हैं कि और क्या पढ़ूँ मैं। समझ आया?
तो यहाँ पे समझ आया टैक्स, टोल टैक्स बारे में जानकारी थी आपके पास, किस तरह होता है टोल टैक्स? जबकि रोज टोल टैक्स भरते हो, जानते नहीं कौन लगाता, कौन वसूलता, रेट कौन तय करता, एक भी नहीं जानता।
जो आपने बताया।
तो इस देश में अज्ञानियों की कमी नहीं है, डिग्री बड़ी बड़ी, जाने का प्रैक्टिकल ग्राउंड की कोई बात नहीं। एमबीबीएस है बट मुन्ना भाई है, बीटेक है बट दीवार भी नहीं ठीक से सीधी बनवा सकता, सिविल इंजीनियर है। तो इस देश में ना तो इंजीनियरों की कमी है और ना ही डॉक्टरों की, बस आता किसी को कुछ नहीं है, ये वर्ल्ड बैंक कहता है। क्योंकि हमने जो विकासशील देश हैं उन्होंने एक मीटिंग में ये कहा कि हमारे पास लेबर भाई ज़्यादा है, तुम्हारे पास कैपिटल है, तुम कैपिटल सप्लाई करो हम लेबर कर दें। कहा बात बिल्कुल सही है, राइट है, लेकिन कैपिटल जो होती है वो अच्छी और बुरी नहीं होती, पैसा तो पैसा होता है, लेकिन लेबर अच्छा और बुरा होता है, इसकी गारंटी कैसे लोगे कि आपका लेबर अच्छा ही होगा, स्किल होगा, इसकी गारंटी ले लो। पैसा तो बुरा कुछ होता नहीं है, सौ रुपया सौ का ही काम करेगा, लेकिन एक लेबर <laughs> ज़रूरी नहीं कि दूसरे लेबर के बराबर काम करे। तो विकासशील देशों को विकसित देश इस तरह से टरका दिया कि नहीं, हम आपकी लेबर नहीं लेंगे, क्योंकि आप स्किल लेबर दो, हम इंटरव्यू लेंगे, जो हमारे पैमाने पे खरा उतरेगा उसको बुलाएंगे, हम सारे इंडिया के लोग थोड़े दरवाजे खोल देंगे कि आ जाओ हमारे यहाँ। अब पता चला नॉन स्किल है तो उसका बोझ हम ढोएं, खर्चा ढोएं उसका, हम ऐसा नहीं करेंगे। तो नॉन स्किल को कोई नहीं बुलाना चाहता, स्किल की ज़रूरत यहाँ भी है और बाहर भी है। Sanjay Gupta neurosurgeon, UP K G M C, Barack Obama के मेडिकल स्पोकमैन रहे, यूपी बोर्ड पढ़े हुए हैं। हमारे देश में तो ऐसे चमत्कार हुए हैं जो बिना किताब कॉपी। अवतार तुलसी बिहार में पैदा हुए, 21 साल में बॉम्बे आईआईटी में प्रोफेसर, अमेरिका ने कहा झूठा मेधावी, इसके बाद वही अमेरिका पैर पकड़ के बुला रहा है, बॉम्बे आईआईटी में है वो प्रोफेसर। तो सबसे बड़ी ताकत क्या है? ज्ञान। नॉलेज is power, ज्ञान ही सबसे बड़ी ताकत है। और तुम हथियारों के चक्कर में रहते हो, हथियार की जरूरत ही नहीं है। जितना ज्ञानी हो उतने हथियार है उसके पास, क्योंकि जब रिफ्लेक्ट करेगा तो अपने ज्ञान से करेगा, बड़े बड़े को धराशायी कर देगा। अमेरिका खुद कहता है हथियारों से युद्ध नहीं जीते जाते, इच्छा पावर से, will power. कोई हमला करने आ गया राइफल लेके, पता चला वो उधर देख ही ना रहे जिधर से हमला होने वाला है, कोई उसका गन ही छीन लिया और मार दिया उस पर। हम तो बहुत जगह जाते हैं सिक्योरिटी गार्ड लेके देखते हैं कि कैसे सिक्योरिटी कर रहे हैं, तो इन पर मेरी नज़र होती है कि इनकी सिक्योरिटी में कोई सेंध लगा सकता है या नहीं, तो मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट लगा सकता है। ये तो राइफल लेकर टहल रहा है, उधर देख ही ना इधर क्राउड है, बस खाली दौड़ रहा है इधर उधर लेके गन, अब पता चला पीछे से आके कोई छीन लिया, उसी को मार दिया, बिना हथियारों की जीत हो गई उसकी। तो आप एक्टिव कितने हो, सब पे नज़र रख पाते हो या नहीं कर पाते हो, ये आपके लिए बहुत बड़ी बात होती है। जिस काम के लिए आप बने हो उस काम में कितनी एक्टिविटी है आपकी, आप वही काम ठीक से नहीं करते हो।
समझ आए बात? और जो छोटा छोटा ब्रेन का होगा उसका तुरंत इंसल्ट हो जाता है, थोड़ी सी बात बोलो तुरंत सहन ही नहीं कर पाएगा। भगवान ने कहा है गीता में कि जो जितना ज़्यादा अपमान सह सकता है वो उतना ज़्यादा सम्मानित हो सकता है। ये दोनों एक सिक्के के पहलू हैं। पीएम कितनी गाली पड़ती है, डीएम कितनी पड़ती है, सीएम रोज पब्लिक गाली देती है। फिर भी मोदी जी क्या कहते हैं कि झोला भर के गाली मिलती है फिर भी हमारे लिए वरदान है, फिर भी हम फैसले लेते हैं और गाली सुनते हैं, क्योंकि 90% पब्लिक क्या है ये जानती नहीं कि फैसले का रिजल्ट क्या होना है। और गाली देना कितना आसान काम है, सरकार के किसी प्रोजेक्ट को समझना कितना डिफिकल्ट है कि अच्छा हुआ है देश के लिए या बुरा हुआ है। मनमोहन जी बजट के बारे में बोल रहे हैं, रिक्शा वाला गाली दे रहा है, अरे कुछ नहीं हम गरीब होते जा रहे हैं। मीडिया भी घर में पहुंच जाएगी किचन में, महिलाओं से पूछेगी इस बार का बजट कैसा रहा। अब वो इतनी ज्ञानी होती तो किचन में खाना क्यों बनाती। मीडिया भी हमारी बड़ी ग्रेट है। इंटेलेक्चुअल मीडिया वो कुत्ते बिल्ली की स्टोरी दिखाने लगे जब कुछ चैनल पे नहीं मिलेगा तो। सर्च करो, रिसर्च करो, फिर न्यूज लाओ। समझ आया? तो इस तरह की बातों से हमें आगे बढ़ना होगा। टोल टैक्स समझ आ गया पूरा? कहीं कोई डाउट्स रह गए? नहीं। तो बस संख्या बढ़ाओ, इस क्लास का पूरा फुल मजा लो। ट्रेन ऐसी चलेगी कि नॉन स्टॉप रहेगी, रुकने वाली नहीं है ये, और ना इसे कोई रोक सकता है, क्योंकि बैरियर में पहले बता दिया। सी सेट मास्टर हूँ मैं, इंग्लिश लिटरेचर में कंपलसरी इंग्लिश, मैं खुद मास्टर इन इंग्लिश लिटरेचर, रोक सकता है कोई? हम तो वो तुम्हें बताएंगे जो ग्रामर वाले कभी बता ही नहीं सकते। 300 टॉपिक लिटरेचर, 30 टॉपिक ग्रामर। तीसरा बैरियर इको जीएस, दिखा दिया मैंने इको जीएस में क्या जानते हैं हम। अभी टेलर है, फिल्म अभी बाकी है, बाकी कुछ पीडीएफ उस पर देख ही लेना। इसके बाद आंसर राइटिंग कौन करा सकता है? लिटरेचर वाले से बेस्ट कोई आंसर राइटिंग नहीं करा सकता। जिसको साहित्य नहीं आता उसको आंसर राइटिंग नहीं आती, लिखने का तरीका बिल्कुल नहीं आता उसको। लेकिन सारा कहेगा और आंसर राइटिंग कराते हैं, लिखने का तरीका ही मेन है। 10% मार्क्स इंप्रूव करा देता है वो कि लिखना, लिखना कैसे है। कोई भी व्यक्ति पैदा होता है तो मुझे लगता है उसको खाना, पहनना और पढ़ना सिखाना चाहिए सबसे पहले। सबसे पहले ही हम कुछ और ही पढ़ाने लगते हैं। कब क्या खाना है, कब क्या उठना है, कैसे रहना है, सबसे पहले ये सीखो बेसिक क्लास में। क्या कर्तव्य है, क्या ड्यूटी, ये सीखो, तब इसके बाद जो हम कुछ और ही सिखाने लगते हैं, वही गड़बड़ कर देते हैं ग्रास रूट पे ही। इसलिए हम एक अच्छे सिविलाइज नहीं पाते। अभी हमारे राष्ट्रपति ने जो ये बात कही मुझे भी बहुत अच्छी लगी कि जेल क्यों बढ़ाना, इस देश को हम विकास की तरफ ले जा रहे हैं या विनाश की तरफ। इस क्लब कैदी बढ़ रहे हैं तो मतलब हम विकास नहीं कर रहे हैं। नीचे ग्रास रूट लेवल पे काम करने वाली बात आ गई कि हम प्राइमरी स्कूल में अच्छे काम नहीं कर रहे, बच्चा वहीं बिगड़ जा रहा है तो बाकी बिगड़ा हुआ रहेगा ही। और उसी लेवल पे हम उसको कर्तव्य, ड्यूटी, अधिकार सारा पढ़ा दें, खाना कब है, किस तरह खाना है, शरीर को क्या फ़ायदा करेगा, डाइटिशियन वहीं लगा दें कि तुम्हें इस तरह खाना है, इस तरह रहना है। अब पता चलता है कि शहद और घी एक साथ नहीं खाना, आदमी की डेथ हो सकती है। अब वो मिला के दोनों खा गए एक साथ।
तो ये बीमारियों की जड़ हम तो वहीं ख़त्म कर सकते हैं जब उसको कुछ नहीं हुआ है। और यहाँ जो ऊपर की बात आती है उसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है। कब किसके साथ क्या खाना है और कब कितने टाइम पे खाना है। अगर यही हम सब सुधार दें तो आधे डॉक्टर की ज़रूरत हमारी रह ही नहीं जाएगी। ग्रास रूट लेवल पे ही इसका इलाज शुरू कर दें, बचपन में ही बच्चों को बीमार होंगे ही वह नहीं। हम ये सोचते हैं जो मिले सब खा लो, जो मिले वो ना खाओ। नीड ऑफ बॉडी को क्या डिजायर है, क्या रिफ्लेक्ट करेगी, क्या इसे एक्सेप्ट करेगी, ये आपको पता हो। एक डाइटिशियन चार्ट बन जाए शुरू से ही बच्चे का कि आपको यही खाना है। तो बेसिक फूड ऑफ नीड पूरी होने लगे तो ना तो माल न्यूट्रिशन होगा, ना ओवर ईटिंग होगी। कुछ लोग देखते हो कितने हेल्दी होते हैं, लगता नहीं कि इस दुनिया के हैं। क्यों? क्योंकि अपना वो नहीं खाते, दूसरों का भी खा जाते हैं, ज़रूरत नहीं उससे ज़्यादा ले लेते हैं। तो इस बॉडी को नीड ऑफ रिक्वायरमेंट बता दिया जाए, इतनी कैलोरीज फिक्स है, इससे ज़्यादा नहीं लेना भाई, ले लोगे तो ज़्यादा हो जाएगा, फिर वो जिम वुम जाने से कुछ नहीं होगा। कुछ भूखे मर रहे हैं, माल न्यूट्रिशन जितनी ज़रूरत उतना नहीं मिल रहा, कुछ तीन गुना खा के चौड़े होके बीमार होके पड़े हुए हैं बेड पे। अल्टीमेटली वो एसेट है देश के, हॉस्पिटल में पड़े तो वहाँ भी मेरा नुकसान ही है। तो सरकार को हर व्यक्ति पे नज़र रखनी, हर व्यक्ति की हेल्थ कैसे सही रहे उस पर ध्यान देना होगा। और बेसिक नीड ऑफ रिक्वायरमेंट हम बेसिक स्ट्रक्चर पे ही क्यों ना पूरा करें। जब बच्चा पैदा होता है, थोड़ा जानने लगता है, तभी उसे पढ़ाएं कब खाना है, किस समय क्या खाना है। पहले तो खाना सिखाएं तो हेल्दी हो जाएगा, फिर कपड़े पहनना सिखाएं, पहनना कैसे है, जिस कल्चर और सभ्यता में हम रहते हैं वो कपड़े पहनने हैं। धर्म कोई भी ऐसा नहीं है जो आपको ह्यूमैनिटी ना सिखाता हो। सभी धर्मों का कंक्लूजन एक ही है, अच्छा नागरिक बनाना। ये बीच वाले जो रास्ते होते हैं अज्ञानी लोग होते हैं, मूर्ख लोग। हर धर्म एक ही चीज़ पर जाता है कि आप एक अच्छे सुपर नागरिक बने। और सुपर में क्या है, जो हर चीज़ में अच्छा है, अच्छे नागरिक, दूसरों की सेवा, गरीबों की सेवा। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे टैक्स स्ट्रक्चर इतना समझ आ गया, कोई प्रॉब्लम? अब आप बताओ। अब आता है कि स्टेट गवर्नमेंट के टैक्स क्या होते हैं। आज एक घंटे की क्लास चलने वाली है तो समझ जाओ कि एक घंटे चलेगी तो कितना टॉपिक निपटेगा।
आज।
कितने बजे है?
मैं एक बजे निकल मतलब दो बजे पहुँच।
हाँ तो एक बजे निकल जाना, अभी पाँच मिनट है। सुनिए मेरी पहले बात, ये खत्म होने वाला है। स्टेट गवर्नमेंट के डायरेक्ट टैक्स बताओ, direct tax of state government बताओ। इतनी छोटी बात है, स्टेट में रहते हो एक भी नहीं बताते क्या? नो। स्टेट गवर्नमेंट का डायरेक्ट टैक्स है ट्रांसपोर्ट टैक्स। एग्रीकल्चर टैक्स की हेमराज कमेटी ने कहा था, वो लगाया नहीं अब तक हमने, 1969 में ही कहा था। और मैं भी इस फेवर में हूँ कि बड़े किसानों पे आप एग्रीकल्चर टैक्स लगाओ और छोटे किसानों को उसी से दो पैसा। इस पे हम अपना डिबेट कर सकते हैं, तर्क दे सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये हुआ ट्रांसपोर्ट टैक्स। ट्रांसपोर्ट लिखो, ट्रांसपोर्ट टैक्स है जो स्टेट गवर्नमेंट का है, रोड एंड ट्रांसपोर्ट टैक्स, और डायरेक्ट है, जिस पर लगा उसी को देना। रोड एंड ट्रांसपोर्ट टैक्स जिस पर लगा उसी को देना।
और indirect tax of state government and local government, house tax, electricity, electricity state में आती है, ठीक है, हाउस टैक्स लोकल गवर्नमेंट का टैक्स है, वाटर टैक्स स्टेट में आता है, और दुनिया भर के टैक्स लगते ही हैं सब, ठीक है। और इनडायरेक्ट में एक और आता है इंटरटेनमेंट टैक्स, जो पिक्चर हॉल वगैरह लगाते हैं, वो भी स्टेट गवर्नमेंट का इंटरटेनमेंट टैक्स, इंटरटेनमेंट टैक्स।